कि हैं में तो हम डिसकस कर रहे थे complex numbers के स्कूल में फर्स्ट एकसर्साइज सेकेंड एकसर्साइज वो सब कुछ कर रहा हैं फॉस्स सेकेंड वहीं चल रहा था पहले अभी तो खतम हो गया होगा लेकिन मैंने मतलम में इसलिए पूछ रहा हूं कि मैंने आज ही देखा लिटेस् 23 24 की तो उसमें सिर्फ एक ही exercise है तो वो सिर्फ उसमें हमें एक ही exercise करनी है बाकी exercise 2 और exercise 3 तो मतलर ये जो ये पास में जोने की वही वो पुरा नहीं है मतलर इसमें सिल्यवस करना पड़ेगा हाँ cut करना पड़ेगा so at least for chapter number 5 and chapter number 6 I have done जो जो निकल गया है वो मैंने cross tick लगा दिया है तो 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 अभी इसके बाद बतुम कर देना मेरे book में से तो हमें 5.1 ही करना है सिर्फ 5.1 और उसके बाद जो 5.2 में हम rationalize करते थे और polar form में convert करते थे पहले simpler form था और सिर्फ complex number की calculations थी plus minus divide multiplication सब कुछ second में जो polar form में convert करना होता था that is reduced and third जो हमने last class में वो भी पूरा ही यस and third जो last class में हमने discuss किया था that is quadratic equation जो हमें सिर्फ निकालना होता है d वाला b square minus 4 इसी वाला वो भी cut हो गया है directly you have to do miscellaneous examples उसमें भी इसके related जो है वो नहीं करना है yes correct उसमें भी इसके related जो है वो नहीं करना है मैं बता ही देता हूं तुमें देखो जैसे कि एक्जैम्प्ल नम्बर 13 नहीं करना है एक्जैम्पल नमबर 110 करना है 15 नहीं करना है 16 नहीं करना है 15 और 16 नहीं करना है मतलब सिर्फ 14 करना है उससे पहले जो examples है उसमें 6 तक के सारे करने है then 6 के बार जो है 7, 8 वो 7, 8 क्रोस कर दो 7, 8 नहीं करने है 9, 10, 11 भी नहीं करने है 7, 2, 11 7, 8, 9, 10, 11 वो नहीं करने है then 12 करना है okay then 13 अभी क्रोस करवा दिया 15, 16 भी क्रोस करवा दिया 14 करना है that's it examples में योग है miscellaneous में भी question number 5 नहीं करना है then 6, 7, 8 भी नहीं करना है 9 भी नहीं करना yes so 5 से 9 तक के नहीं करना है then 13 नहीं करना है कि ओके सब करना है? दिखा जाए Construct被 हमारा चेटिर्थर ही इसके सहले करें अगर कॉंपलेक्स। चेटिर्थार ह switch कि मेhenavye सब्सफित होगune है हमेhera AI-S Another the only minus one कंनों में कांवोट करना कॉंपलेक्स दरता है गए- चेमें रहरा कोंप्लेक्स पर्बोर्म है उसको polar form में कैसे convert करते है Cartier में से वो कैसे convert करते हैं वो देखा तो हमारा concept wise question chapter complete हो गया है I will say थोड़े miscellaneous में से example हमारा test है कल किसका मैट्स का नहीं chemistry का Chemistry का हमारा वो chapter classification of elements and periodicity उसका test है कल and then Sunday हमारा class चालू होगा इस Sunday क्योंकि कल छुट्टी हो गई थी तो हम physics कर लेंगे Sunday कल हम कोड़े मैंट्स भी करेंगे और test भी है के दोनों होगा सब्सक्राइब करते है कि मैंट्स के चक्टर कतम होई है तो इसके questions भी काम है तो आप संड़े को आफ एनार नग लग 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 लिग को देते है कि आपको देना चाहो दे लिए तेस्ट के लिए तुम देना चाहो तो मैं दे दूँगा अधर्वाइस टेस्ट तो देना ही है अभी नहीं तो बाद में तुम चाहो तुछ संड़े कल केमेस्टिका दे दो संड़े मैंट्स का दो हां नया चेप्टर स्टार्ट करते हैं इसमें से जो थोड़े बहुत शायद मतलब कंसेप्ट हमने देख लिए लेकिन शायद कहीं पर अगर गडबड लगे वैसे क्विश्चन अगर मुझे लग रहे हैं वो मैं तुम्हें बता दे रहा हूं हां यह बोल सकते हैं कि थोड़ा बहुत ट्रिकी है कंसेप्ट तो वही है जो हमने पड़ लिया बट थोड़ा लगाना पड़ेगा लॉजिक तो उसके लिए और थोड़ा बहुत कंसेप्ट होगा जो एक्चुली आगे नहीं दिया हुआ है एक्जम्बल में गिवेन है एक तो सिर् von जुगेट का है तो अभी हम पहला ही नुमेरिकल का जुगेट का ही कर रहे है और फिर एक दो कंसेप्ट और है तो हम वह कर लेते हैं उसके बाद तूं मिसलीनियस एक्सराइज तुम प्रक्टिस करना कितने हैं 20 तो ये 20 नुमेरिकल्स अच्छे से और ले ना उस म सकता है वो ही अभी हम डिस्कस कर रहे हैं कि तुम करना कोई डाव बतो हम वापस वह भी डिस्कस करेंगे तो हम अभी कर रहे हैं कि मिसलेनियस कि एक्सेसाइज किसकी है और चक्टर नूमबर पूर है अभी हां मतलब नहीं बूखे सबसे पूर नहीं बूख वो इंडक्शन वाला निकल गया हां मैथेमेटिकल इंडक्शन निकल गया है सो मिसलेनियस एक्सेसाइज ओन चैप्टर नूमबर पूर अपॉर अपॉर्डिकल मिल रही होगी यस 2023-24 के अपॉर्डिंगली मैंने यह एड्लाइन लिखा हुआ है मतलब हम कॉंप्लेक्स नूमबर कर रहे हैं क्योंकि यह फिर्थ वाला है ओके चलो तो क्या बुल रहे है निमेरिकल नंबर पूर्थ क्या बुल रहे है इफ एक्स माइनस आइवाई इस इक्वेल्स टू स्क्वेर रूट ओफ ए माइनस आइवी डिवाइड़ बाई तो प्रूव करो हमें प्रूव करना है क्या प्रूव करना है एक्स स्क्वेर प्लॉस वाई स्क्वेर तू दी होल स्क्वेर इस इक्वेल्स टू आइसा क्वेशन हो जब भी तूमें ऐसा क्वेशन गिवन हो के प्रूब करो और उसमें तुम्हें दिखाई दे x square y square ऐसा दिखाई दे तो वो question है conjugate का पहले हम conjugate का concept समझ ले थे conjugate is nothing बट जैसे के मेरा ये एक z is equal to sign a plus ibs तो सिर्फ iota का sign change हो जाएगा that is the conjugate तो अगर conjugate को ऐसे denote करते है z bar से तो अगर z bar निकालना हो तो इसमें iota का sign में क्या कर दूंगा change कर दूंगा सिर्फ iota वाले term का sign change होगा बाकी कोई term का sign change होगा नहीं understood बस यही है तो यह conjugate तो जब भी ऐसा दिया हुआ हो x minus i y और x plus i y भी दिया हो x plus i y is equal to ऐसा कुछ लिख कर दिया हो तो उस case में हमें conjugate वाला concept ही use करना है तो चलो conjugate concept से हम क्यों conjugate वाला use करना है क्योंकि अभी जैसे उसका answer आएगा ना तो तुम्हें बता चलेगा जैसे कि यहां हम अगर conjugate निकाल लें तो क्या होगा say x minus i y का conjugate is equals to square root में a minus i v का conjugate divided by this डाइरेक्टी कर सकते है बट step दिखाने पड़ेंगे otherwise वह marks काटेंगे इस और आपने आपके conjugate लगा जाए तो वह तो a plus i y भी हो जागा कॉनसा? आपने वहां पर जिसको करना था वह x minus i y भी होगा इसना आपने इसको conjugate लिखा लेकर चीड़ा कि नहीं से एक plus i y भी होगा नै इसका मतलब यह जो है उसके उपर अगर मैं हमने बार लगाया तो अब बार निकालेंगे तो plus लिखनेंगे मतलब यह तो उसकी टर्म है ना? मतलब यह जो है यहां पर तुम्हें एक sentence लिख देना है कि taking conjugate on both this side मैं आपने क्या बोलना हो? कि x minus iota y जो तो z है ना? हाँ वो ही z है यस तो आमने z बार डाइकल लिखा हो हाँ तो फिए z बार को हम जो लिखते है तो उसकी जो equation मतलते है तो फिए डायक्त फॉल बर्टो उसकी बड़ता हम नहीं लगाते है जसे लिखा भी आपने क्या था नहीं देखो जैसे कि मान लो कि यह हमारा क्या है z है x minus i समझ गए अब हम क्या कर रहे है z बार निकाल रहे है तो z बार क्या होगा x plus i y वैसे होगा तो यह था तो z यह है अब this is equal to यह भी है तो यहां तुमने बार लगाया तो फिर यहां भी बार लगाना पड़ेगा समझी यह दोनों तो equal लेकिन दोनों equal है तो अगर तुम इसको बार लगा रहे हो तो इसको भी बार लगाना समझ में आया है पक्का तो क्या हो रहा है कि अब आगे हम करेंगे तो इसका क्या हो जाएगा say x plus हो जाएगा i y यहां पर क्या हो जाएगा square root रहेगा a plus iv और दूसरा क्या हो जाएगा c plus iv plus हो जाएगा minus के जाएगा conjugate कर दिया हमें तो हमने क्या किया z bar निकला z है then z bar is equal to इसका भी बार and इसका भी बार सबका बार लेगे अब इसका बार लेंगे तो क्या आजाएगा minus का plus हो जाएगा यहाँ पर भी क्या हो जाएगा minus का plus समझ में आ गए से x minus i y and x plus i y यह a minus b और a plus b नहीं हो जाएगा हो जाएगा और उसके equals to में क्या आ जाएगा उसके equals to में आ जाएगा हमारा square root of say a minus ib divided by c minus id multiplied by square root of a plus ib divided by c plus ib okay now आगे क्या होगा अब multiply करना है simply तो x into x से और हाँ a plus b a minus b तुम लगा सकते हो a square तो यहाँ पर क्या हो जाएगा x का square minus b का square i square y square okay हो जाएगा i y to the whole square i square y square easy equals to क्या होगा वहाँ पर देखो square root है तो वहाँ पर भी वह लगेगा क्योंकि हम ऐसा लिखते हैं square root of 2 and square root of 3 तो हम इसको ऐसा लिख सकते है square root of 6 okay तो वही हम यहाँ लगाएंगे तो a की square root में यह दुनों आ जाएंगे तो वहाँ पर भी वही rule लग जाएगा minus क्या हो जाएगा plus हो जाएगा तो वह क्या आ जाएगा x square plus y square अब यहाँ भी माइनस हो जाएगा i square is equal to minus 1 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा square root of say a square then plus हो जाएगा यहाँ पर i square की value रख देंगे minus 1 minus 1 minus minus plus plus b square divided by c square plus b square तो यहाँ पर हम square कर देंगे on both the side so क्या हो जाएगा यहाँ sentence लिखना है taking square on both the side and all direct-direct नहीं नहीं तो marks काटेंगे okay तो systematic way में पूरा लिखना है जैसे मैंने last class में तुमें बताया था के तुम marks ले आओ that is good but कहीं अगर किसी को ऐसा है के नहीं है तो वह exact देखेंगे कि अच्छा पूरा step by step है neat and clean है तो सारा गॉर्बली भी जो लिखना है वह सारा steps लिखना है taking square root on both taking square on both the sides तो यहां हो जाएगा x square plus y square to the whole square और यह square root हट जाएगा तो यहां पर बन जाएगा a square plus b square divided by c square plus understood तो हो गया fruit means fruit understood simple था okay सिर्फ हमें conjugate का concept यूज करना है तो यह था हमारा numerical number 4 okay रब करो ना अब नेक्स्ट यह सब तो है ही नहीं भी नहीं है यह simple ही है वैसे तो देखो nth वाला होगा सोचो क्या करेंगे क्या करेंगे उसमें वो देखो और फिर वो मॉडूलस है यह तो वो जो लास्ट में आंसर आएगा उसका मॉडूलस निकालना है उसको वैसे यह रखना है जैसे के तुम्हारा लास्ट में वो स्क्राइब रखना है 14 वाला देखो क्या करेंगे सोचो कैसे फाइंट करेंगे यह कौन जी उजेट है से हाँ गीवन है वो एक्स और य की वेशने नहीं उसका मतलब है ना तो मतलब कैसे आगे कैसे बढ़ेंगे देखो मैं हिंट दे देता हूँ फिर तुम्हें लगे कि हाँ सब हो जाएगा तो बता देना 14 वाला, find x and y, क्या है? x minus iy and 3 plus say 5i is the conjugate of minus 6 minus 24i मतलब यह जो है इसका multiple करेंगे हम यह है वो इसका conjugate है मतलब इसका conjugate और इसका product जो आएगा वो वो दोनों equal है ऐसा हमें given और हमें find क्या करना है? x and y की value find करना है तो सबसे पहले इसका multiplication कर देते हैं तो क्या हो जाएगा? say 3x plus say 5x i okay minus 3i y नहीं अभी i तो अभी किया ना उन्टी पहले x का किया पहले? और minus plus minus and then say 5y i square done? okay और आगे करेंगे तो क्या हो जाएगा? say आजाएगा? यहाँ i square की value डाल देंगे तो i square की value क्या हो जाएगी? minus 1 तो यह plus हो जाएगा तो 5y आजाएगा और यहाँ पर तो यही है तो यहाँ पर आएगा 3x plus 5y और यहाँ पर से i common निकलेगा so say plus i common and यहाँ पर आजाएगा 5x minus 3y done? this is equals to मतलब यह जो है is equals to बोला गया है इसका conjugate फिर से देखो x and y if this is the conjugate of this तो इसका conjugate है इसका जो answer होगा वो इसका conjugate है तो इसका conjugate क्या बनेगा? हाँ तो इसका conjugate क्या होगा? minus 6 plus i square i, plus हो जाएगा, yes इसका conjugate minus की जगे यहाँ पर i, plus हो जाएगा now, three item क्या जाएगा? कौन सा? spell equation इसमें क्या? common, अंदर महाँ पर जाएगा 3y now, अब हमें क्या करना है? simply, देखो, plus है, plus है तो तुमें value compare कर देनी है, okay? जो real part है, उसके real part से क्योंकि बीच में equal है तो हमारा क्या आजाएगा? say, लिखना है बीच में equating the real part and the imaginary part so, what we will get? 3x plus say, 5y is equal to say, minus 6 and we will get say, 5x minus 3y is equal to say, 24 this is equation 1, this is equation 2 दो equation solve करना हमें आता है यह substitution method लगाओ, elimination method लगाओ, कुछ भी लगाओ okay, मिल जाएगा अब x and y, कुछ भी नहीं करना है यहाँ ऐसा हो तो multiplied by 5 कर दो और यहाँ हो तो multiplied by 3 कर दो, पूरे equation को तो यह पहला वाला cut हो जाएगा 15x and say 15y तो यह तो पूरा ही cut हो जाएगा, okay? वैसा मत करना क्यों? क्योंकि यह भी 15 हो जाएगा और यह तो 25 हो जाएगा, तो पूरा cut नहीं हो जाएगा यह कर दें थे रोफटाबर तो तो हो जाएगा ना ओचाल सो हमें X और Y की वेल्यू मिल जाएगी सो दिस इस दी क्वेश्चिन नमबर 14 धैन क्यों हो जाएगा 16 में क्यूब है क्यूब का फॉर्मुला याद है ना हां एक वहाँ पर क्यूब का फॉर्मुला नहीं लगाएंगे A प्लस B to the whole क्यूब तो इसका फॉर्मुला है से A Q प्लस B Q प्लस 3 A B इंटो प्रैकेट A प्लस B ऐसे याद रखो या तो फिर इसका मुलिप्लेकिशन है वह फॉर्मिला डायरेक्ट में लिखा होता है कि aq प्लस bq प्लस 3a2b प्लस 3a2b जनरली यह फॉर्मिला लिखा होता है बट तुम यह आद रखोगे तो भी यही है दूनों से बी तो उसका यूज आएगा उसके बाद तो हो जाएगा हाँ देखो यह करते हैं 17 वाला करते हैं ओके देखो 17 में क्या बोल रहा है if alpha and beta are different complex number मतलब alpha और beta दोनों complex number ही है लेकिन हमें given नहीं है उसकी value जैसे कि a plus ib वो नहीं given है तो सिर्फ लिखा हुआ है कि different complex number है जहां पर modulus of beta given है तो modulus of beta अगर वो complex number का modulus लेंगे तो उसकी value है आप then find 3 से चलो लिख लेते हैं alpha और beta दो complex number है then say modulus of beta is equals to 1 है then हमें find करना है क्या find करना है हमें हमें find करना है modulus beta minus alpha divided by 1 minus alpha bar and beta modulus यह find करना है यस तो हमें यह given है अब हमें आगे find करना पड़ेगा तो देखो सोचो चलो कैसे करेंगे हम actually यहां पर एक concept use होता है वही conjugate वाला बट हमें पहले मुझे तुम्हें वह समझाना पड़ेगा तो वह समझाता हूँ देखो suppose हमें given है z okay z given है z is equals to say x plus i y si तो conjugate of z क्या हो जाएगा x minus i y हो जाएगा done अब यह दोनों का multiply करेंगे तो z into say z bar इस दोनों का multiply करेंगे तो यहां बर भी multiply को हो जाएगा यहां multiply होगा तो क्या होगा x plus i y and x minus i y तो क्या हो जाएगा x square minus say i y to the whole square तो उसका हो जाएगा x square minus i square y square और यह answer क्या हैगा x square minus i square का minus 1 तो plus x square plus say y square done okay now यह x square plus y square क्या है actually अगर हमारा यह z है सासमझा this is my z okay तो अगर यह z है तो मेरा modulus कैसे निकाल देते हैं हम ऐसे modulus निकाल देते that is what r r ही है modulus okay तो उसकी value कैसे निकाल देते x square plus y square करते modulus को लिखते कैसे थे उसका formula क्या था x square plus y square था okay हमारा r जूनने का formula जो actually अभी तो निकल गया है लेकिन r जूनने का formula क्या था square root of x square plus y square तो हम लिख लेते हैं general formula x square plus say y square तो अगर ऐसा है x square plus y square तो उसको हम r लिख सकते हैं that r is nothing but the modulus of z वही है okay r को ही modulus बोला जाता है अगर हम square कर देती हों तो यहां हो जाएका say z का square is equals to r square is equals to क्या हो जाएगा say x square plus y square square root of z तो यह value हम वहाँ put कर देंगे तो यहां हमें क्या मिल जाएगा say z into say z bar is equals to say modulus modulus of z यह मिल जाएगा इसका हमें use करना है कि खेश्य कोई भी अगर तुम पहले से यह ले लो अगर तुमने जैड ले लिया है क्या है एकस माइनस आिया है तो जैड बार क्या हो जाएगा एकस प्रस फिर उसके लिए तुह करो कि तो भी आश्र तो यही आने मद अधा है z into z bar is equal to kya modulus of z to the whole square इसका हमें यूज करना है पहले ये समझ गए easy था अब ये पॉंडा हमें यूज करना है numerical में so से हम मान लेते हैं कि हमारा जो z है वो nothing बट इसके अंदर का जो है वो है बीटा माइनस आलफा divided by 1 माइनस से आलफा ये हमारा z है हम assume किया है we assume let us assume let us assume okay z is equal to ये है हमें उसी की value find कररे है okay कि उसकी value क्या है वो हमें find कर रहे है बीटा माइनस आलफा 1 माइनस आलफा बार एंड बीटा तो अगर ये है z तो z बार क्या होगा बीटा माइनस आलफा उपर बार 4 divided by 1 minus alpha bar beta उसके उपर भी bar ओके, now अब हम beta का bar, मतलब beta के अंदर जो भी iota होगा, उसका sign change कर देंगे, लेकिन हमें given ही नहीं है के beta is equal to say a plus ib, say alpha is equal to x plus i y, ऐसा कुछ भी given है, नहीं so for time नहीं, क्योंकि हमें तो iota के form में given ही नहीं है, उसका बार कैसे निकालेंगे iota के form में given हो तो बार निकालेंगे, लेकिन iota के form में ही नहीं है, तो conjugate कैसे निकालेंगे तो उसके लिए temporary हम जैसा है, वैसा ही रखते हैं conjugate हम उनको दे देते हैं तो उनको अगर conjugate वेस करवेट देनके तो क्या हो जाएगा? से बीचा बार माइनस से अल्फा बार divided गार वरन माइनस अल्फा बार है और उसका भी बार उसका भी बार तो अल्फा हो जाएगा? दन? यह तुम नगी आंसर देन दिया सिम्बल है अल्फा से एकक्स प्लस आइवाई अल्फा बार से X माइनस आई वाई अल्फा बार उसका बार तो वापस क्या बजाएगा X पुरस आई यह और यह सेम ही है तो हम भी डाइरेक अल्फा लिए लिए ओके समझ में आगे नाव अब हम देखो Z दून लिया, Z बार दून लिया नाव हम दूनों का multiplication करते हैं ओके, दूनों का क्या करते हैं multiplication करते हैं यह पूरा का पूरा Z है ने ने हमने सिर्फ यही एस्यूम किया है हमने अपना Z यही एस्यूम किया है understood ओके हाँ अब हम Z इंटू Z बार करें हैं Z इंटू से Z बार is इक्वल टू से क्या हो जाएगा बीटा माइनस आलफा whole divided by 1 माइनस आलफा बीटा multiplied by यह आ जाएगा क्या बीटा बार माइनस आलफा बार divided by 1 माइनस आलफा इंटू बीटा done is इक्वल स्टू क्या होगा अभी हमने जो formula देखा उसके हिसाब से यह अगर किया है तो is equal to में क्या आएगा modulus of z का square तो z है हमारा यह beta minus alpha divided by 1 minus alpha beta to the whole square यह आएगा done? हमारा z into z bar किया है तो हमारा answer आएगा modulus of z to the whole square उसके वेज़ पे हमने z की value लखे हमने z bar के value रखे और modulus of z to the whole square तो हमारा z हमने यह assume किया था तो उसका modulus to the whole square समझ में आगे? now simply हम multiply करें इनका so क्या हो जाएगा तो क्या होगा कुछ नहीं तो multiply करना पड़ेगा say beta into beta bar then say beta into say alpha bar then say minus alpha into say beta minus minus plus alpha into alpha bar whole divided by say यह same है यह नहीं तो 1 into 1 minus alpha beta bar यह भी हो जाएगा minus alpha bar beta minus minus हो जाएगा plus यहाँ पर हो जाएगा alpha alpha bar beta beta bar यह प्लस में हो जाएगा यहाँ करे है अभी वो इंचे लेको तुझे लाश्ट में alpha bar मैं और उपर आणा हो जाएगा लेकिन प्लस है ना बीच में यह दुनों लेकिन कट नहीं होगा ना वो अगर तुम्हारा सब जगे मंटिप्लाई हो तो तुम यहाँ कट कर सकते हो नहीं तुम नहीं कर सकते हो हाँ यही जो अभी हमने इसके लिए फंडा यूज करते हैं तो बीटा इंटू बीटा बार के लिए क्या लिख देंगे हम बीटा मॉडूलस टुदी होल सकते हैं वैसे ही यहाँ क्या लिख सकते हैं से अल्फा को पहले लिखते हैं आल्फा बार बीटा माइनस आल्फा बीटा बार इसको क्या लिख सकते हैं से मॉडूलस ओफ आल्फा टुदी होल स्क्वार ओल डिवाइड बाई 1 minus say alpha beta bar minus alpha bar beta plus यहाँ पे रिखेंगे modulus of alpha to the whole square and modulus of beta to the whole square Done? modulus of beta अब बेल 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 यह step समझ में आगए ओके यह रब कर दे रहा हूँ ओके रब कर दू न तो यह रब कर रहा हूँ अब हमने क्या किया है यह modulus of beta is 1 तो इसकी value हमने डाल दी 1 1 का square आजाएगा 1 तो यहाँ 1 आगए minus alpha bar beta minus alpha beta bar plus alpha to the modulus of square divided by 1 minus alpha beta bar minus alpha bar beta plus alpha to the whole square इसका value 1 1 का square 1 Done? Okay? यह सेम है? यह उपर वाला निचे वाला सेम है? देखो इसको यहाँ ले आओ इंटर्चेंज कर दो तो 1 1 alpha bar beta alpha bar beta minus वाला alpha beta bar alpha beta bar minus वाला n plus this पूरा का पूरा टाउमी से नो उपर वो नीचे तो क्या हो जाएगा? cancelled out पूरा ही cancelled out हो जाएगा तो यहाँ रहेगा क्या? सिर्फ 1 is equals to हमारा यह तो इसको तो हमने छेडा ही नहीं तो 1 is equals to हमारा आएगा modular solve से बीचा minus alpha to the whole square 1 minus alpha bar to the beta to the whole square yeah now हमें इसकी value find करनी है taking square root on both sides तो अगर square root हम दोनों side करेंगे तो plus or minus 1 हो सकता है मतलब कि यह square root of 1 होगा और 1 plus or minus 1 होगा taking square root on both sides करेंगे जैसे कि हम करते हैं कि say square root of 16 तो plus 4 भी हो सकता है और minus 4 भी हो सकता है क्यूं? क्यूंकि plus 4 का square भी क्या हो जाएगा 16 और minus 4 का square भी क्या हो जाएगा 16 तो हम plus or minus 1 लिखते हैं generally बट इस case में नहीं लिखेंगे क्यूं? क्यूंकि हमें given है modulus और modulus के अंदर की value हमेशा क्या होगी? plus ही होगी तो ये value क्या जाएगी? say 1 is equals to say beta minus alpha divided by 1 minus beta वो reason भी लिखेंगे के year modulus is given therefore minus 1 is not possible therefore this is equal to this हमें इसकी value find करनी थी तो अगर answer is 1 1 हमार answer understood? तो ये main concept हमारा वही है z multiplied by z bar is equals to modulus of z to the whole square पहले तो ये concept हमें देखो इसका तुम direct use कर सकते हो तुमें दिखाना नहीं है जैसे हम मैंने तुमें करके दिखाया वो नहीं दिखाना है ये concept का use तुम direct कर सकते हो कैसे ये जो given है उसको ही z मान लो then उसका z bar निकालो then हमें पता है के z into z bar करेंगे तुम लिख दो verbally लिख दो मतलब तुम verbally लिख दो मतलब क्या के तुम लिख दो verbally तो verbally हो गया तुमें लिखना पड़ेगा okay so क्या लिखोगे तुम कि since we know that z into z bar is equals to modulus of z to the whole square then let us assume z is equals to this z bar is equals to this and that is equals to z modulus of z to the whole square understood समझ में आए most important सबसे important question ही है okay क्यूंकि प्रक्टिस से आएगा understood okay तो ये हमारा पुरा था इसके बाद वाला तो मोस्टी तुम से रोही जाएगा जा है ये है क्यूंकि जाएगा हम हो ही जाएगा okay done कोई डाउट दिखरा हो directly हाँ लेकिन सिर्फ problem statement देखके कोई डाउट जैसा लग रहा हो तो हम discuss करें otherwise हम आगे काल देखते हैं okay ये था हमारा चैटर नंबर complex चैटर नंबर फोर okay complex numbers so जो भी डाउट हो वो तुम मुझे पूछ ले ना I think बाकी सब तो हो ही जाएगे देखो next वाला ही देखो वो भी important है क्या है कि क्या बोला है उन्होंने modulus modulus ऐसा बुला है कि modulus 1- i whole raise to x is equal to 2 raise to x और हमें finding number of non-zero integral solutions मतलब कि x की value निकाले है तो कैसे निकालेंगे ये देखो कुछ idea आ रहा है सिर्फ इतना ही जीवन है इसको कैसे आगे बढ़ाएंगे डायरेक्ली तो ये होगा निए इसको कैसे आगे बढ़ाएंगे तो हम यहां modulus का fund I use करेंगे ये क्या है modulus में given है 1-i सिर्फ इतना देखो उपर raise to x है उसको मत देखो तो अगर ये है modulus of particular number तो modulus हम निकालते कैसे है square root of x square plus y square तो 1 का square plus y y क्या है minus 1 तो minus 1 का square तो ये क्या हो जाएगा square root of 1 plus 1 तो ये क्या हो जाएगा square root 2 हो जाएगा okay तो इसकी जगे modulus of 1 minus i तो modulus of 1 minus i ये पूरा का पूरा जो है उसकी जगे में root 2 लिख सपने okay so root 2 raise to x is equal to 2 raise to x बस अब तो हो जाएगा हाँ अब तो root 2 को say 2 raise to 1 by 2 लिख दो 2 raise to 1 by 2 whole raise to x is equal to 2 raise to x now इसको लिखेंगे तो 2 raise to say x by 2 is equal to say 2 raise to x तो base same है तो हम directly compare करें तो x by 2 is equal to x अब xx cut मत कर देना चल्दोली हम 10 तक ऐसा करते थे कि ये है xx cut कर तो कि तो क्या आ जाएगा 1 by 2 is equal to 1 अगर xx cut कर देना तो xx cut नहीं करना है हमें इसको ये side ले आओ suppose तो say x by 2 minus x is equal to what 0 अगर LCM ले लेंगे हम अगर तो क्या हो जाएगा say x minus say 2x by 2 वहाँ चला जाएगा is equal to 0 तो इसकी value क्या आएगी minus x is equal to 0 so x is equal to 0 that is the answer यहाँ पर तो हमें पूचा ही है find the number of non-zero integral solution तो non-zero नहीं मिल रहा है 0 ही मिल रहा है non-zero हो तो non-zero find करेंगे और zero हो तो zero find करेंगे तो हमारा तो zero आ रहा है x is equal to zero understood ओके तो यह था हमारा equation number 18 understood समझ में आ गय है अभी आगे जो भी doubt हो तुम पूछ ले न otherwise हमारा chapter यहां पर complete होते है okay